मित्रों, मैं Dr Tanvi Singh अपने चैनल ETERNAL EDUSENSE CLASSES पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ जूनियर हाईस्कूल सहायक अध्यापक एवं प्रधानाध्यापक भर्ती परीक्षा 2021 का सामान्य अध्ययन, जो सभी विद्यार्थियों के लिए अनिवार्य है, जो आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित है कि इसमें से 50 प्रश्न आएंगे, उसकी प्रैक्टिस संख्या 8 को लेकर आई हूँ। इसके अलावा मैंने 7 अभ्यास को अपने चैनल पर डाल दिया है, उसको जाकर आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो ये आज मैं 8वां अभ्यास करा रही हूँ। तो चलिए ज़्यादा समय न नष्ट करते हुए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। उसके पहले मेरी बस एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग भी आज मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अभी भी आपके पास 10 दिन ही है, 17 अक्टूबर को एग्ज़ाम है, लेकिन आप लोग यही काउंट करिए कि हमारे पास सिर्फ अभी 10 दिन बचा है। उस 10 दिन आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। मैं अब आपको थोड़ा तेज़ी से तैयारी कराऊंगी। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न है, भारत मध्य एशिया वार्ता की दूसरी बैठक के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा से कथन सत्य है? ठीक है, तो देखिए इस बैठक में भारत, कजाकिस्तान, ताजिक, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान ने हिस्सा लिया था। ये बिल्कुल सही है। यह भारत मध्य एशिया वार्ता की पहली बैठक थी, ये गलत है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने भारत का प्रतिनिधित्व किया, ये भी गलत है। इसके बारे में मैं बता देती हूँ कि यह भारत मध्य एशिया वार्ता की दूसरी बैठक थी। इस बैठक में भारत, कजाकिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के विदेश मंत्रियों के साथ-साथ किर्गिज गणराज्य के पहले उप विदेश मंत्री ने हिस्सा लिया था। इसके अलावा अफगानिस्तान के कार्यवाहक विदेश मंत्री ने भी विशेष आमंत्रित सदस्य के रूप में बैठक में भाग लिया था। अगला प्रश्न है, 24 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने 13वें राष्ट्रीय बालिका दिवस के दौरान बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत पंख अभियान शुरू किया? तो इसका आंसर होगा पंख, मध्य प्रदेश। ठीक है, तो 24 जनवरी को प्रतिवर्ष बालिका दिवस के अवसर पर बालिकाओं के अधिकारों और उनकी शिक्षा, स्वास्थ्य और पोषण के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2021 में तेरहवें राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर मध्य प्रदेश सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत पंख, इसका फुल फॉर्म भी पूछ सकता है पंख का, protection awareness nutrition knowledge health अभियान नाम से एक योजना शुरू की। मैं एक बार फिर से बोल देती हूँ, आप सुन लीजिए। Protection awareness nutrition knowledge health, ठीक है। तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के लिए। अगला है, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने के लिए किस देश को केंद्रीय मंत्रिमंडल जनवरी 2021 में मंजूरी दी है? तो इसका आंसर होगा उज्बेकिस्तान। 20 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सौर ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दी है। इस परियोजना में शामिल संस्थाएं हैं national institute of solar energy, New Delhi, नई sorry national institute of solar energy और नई और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, भारत और अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान और उज्बेकिस्तान। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास के अड़तीसवें ग्लोबल इन्वेस्टमेंट ट्रेड मॉनिटर पर सम्मेलन के अनुसार 2020 के लिए भारत की एफडीआई दर थी, क्या थी एफडीआई दर? तेरह प्रतिशत की वृद्धि। भारत का इक्यानवां राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया पणजी, गोवा में। अगला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। इस संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा से कथन सत्य है? तो इसको हम देख लेते हैं। जी सेवन दुनिया के सात सबसे बड़े लोकतांत्रिक देशों का समूह है, ये गलत है। फिर है, भारत जी सेवन के संस्थापक देशों में से है, ये भी गलत है। लेकिन 2021 में होने वाले छियालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन की मेजबानी ब्रिटेन कर रहा है, ये बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर होगा केवल तीन। इसके बारे में बता देती हूँ कि जी सेवन दुनिया के सात सबसे विकसित अर्थव्यवस्था वाले देशों का समूह है। America, Canada, Britain, France, Germany, Italy और जापान इसके सदस्य देश हैं। इस सम्मेलन में जी सेवन का विस्तार भी होने वाला है, जिसमें 10 लोकतांत्रिक देश शामिल होंगे। इसका नाम डी टेन कर दिया जाएगा। डी टेन दस लोकतांत्रिक देशों को दर्शाता है। वर्ष 2021 में होने वाले जी सेवन शिखर सम्मेलन की मेजबानी ब्रिटेन कर रहा है। ब्रिटेन ने भारत, दक्षिण कोरिया और ऑस्ट्रेलिया को जी सेवन राष्ट्रों के साथ शामिल करने का प्रस्ताव दिया है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश ने प्रतिष्ठित लीजन ऑफ मेरिट सम्मान प्रदान किया है? तो इसका आंसर है संयुक्त अरब अमीरात। ठीक है, अगला प्रश्न है, हाल ही के, हाल के दिनों में चर्चा में रहे ब्लू फ्लैश प्रमाणन क्या है? तो जो ब्लू फ्लैश प्रमाणन है वो है समुद्र तटों को दिया जाने वाला पर्यावरण हितैषी प्रमाण पत्र। ये आप जरूर देख लीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया, ये फ्लैश लिखा है, ब्लू फ्लैग होगा, ठीक है, यहाँ मिसप्रिंट है। तो ब्लू फ्लैग विश्व का सबसे मान्यता प्राप्त व प्रतिष्ठित स्वैच्छिक इको लेवल पर्यावरण हितैषी अवार्ड है जो समुद्र तटों को प्रदान किया जाता है। ब्लू फ्लैग कार्यक्रम को फ्रांस के पेरिस से शुरू किया गया। यह प्रमाणन डेनमार्क की एजेंसी द्वारा 33 सख्त मानदंड के आधार पर किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे आगे देखते हैं। स्वदेश विकसित पहली निमोनिया की वैक्सीन नीमोसिल का निर्माण करने वाली कंपनी है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। इस वैक्सीन को पुणे स्थित Serum Institute of India Private Limited ने बनाया है। निमोनिया के उपचार के लिए स्वदेश में विकसित यह पहली वैक्सीन है। इसका नाम क्या है? नीमोसिल। तो आपसे इससे बहुत तरह से प्रश्न बन सकता है कि नीमोसिल किस चीज की वैक्सीन है। फिर पूछ सकता है कि निमोनिया की पहली वैक्सीन कौन सी है जो स्वदेश में विकसित हुई है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में विकसित हुई है। तो इसको एकदम ऐसे रट लीजिए आप। अगला प्रश्न है, हाल ही में संपन्न हुए इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2020 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इसका नाम है Om Puri. India International Film Festival award समारोह में हिंदी सिने जगत के दिग्गज अभिनेता ओम पुरी, ओम पुरी को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार सम्मानित किया गया है। ओम पुरी का वर्ष 2016 में निधन हो गया था, अतः यह अवार्ड उनकी पत्नी नंदिता पुरी ने ग्रहण किया है। देवनाम प्रिय नाम किसे दिया गया था? तो ये नाम दिया गया था अशोक को।
ठीक है, अशोक को उनके अभिलेखों में देवानाम प्रिय संबोधित किया गया है। भाब्रू अभिलेख में अशोक को प्रियदर्शी, जबकि मास्की में बुद्ध शाक्य कहा गया है। अशोक के नाम का उल्लेख चार अभिलेखों में मिलता है, मास्की में, गुज्जर गुर्जरा में, नेत्तूर में और उडे उडे गोलम में। जूनागढ़ के अभिलेख में भी अशोक का नाम है। ठीक है, फिर है कादम्बरी के लेखक कौन है? तो कादम्बरी के लेखक हैं बाणभट्ट। अगला प्रश्न है, तुलुव राजवंश की स्थापना किसने की थी? तुलुव राजवंश की स्थापना वीर नरसिंह ने की थी और इतिहास में इनको द्वितीय बलापहार की संज्ञा भी दी गई है। अगला प्रश्न है, विश्व प्रसिद्ध मोर सिंहासन का निर्माण और उसकी लाल किले में स्थापना निम्न में से किस मुगल शासक ने की थी? किस मुगल शासक ने की थी? तो इसका आंसर है शाहजहां ने। हुमायूं नामा के लेखक कौन थे? हुमायूं नामा के लेखक गुलबदन बेगम थी। गुलबदन गुलबदन बेगम बाबर की बेटी थी। उसने अपने सौतेले भाई हुमायूं के जीवन चित्रण हुमायूं नामा के लेखन के रूप में किया। ठीक है, फिर है निम्नलिखित में से कौन अवध का प्रथम नवाब था? तो अवध के प्रथम नवाब थे सादत खान। निम्नलिखित में से किसने अठारह के विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजों को सहायता प्रदान नहीं की? तो इसका आंसर है अवध की बेगम हजरत महल ने। निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में क्रांतिकारी नेता नहीं थे? तो इसमें से कौन से थे? तो जो गोपाल कृष्ण गोखले थे, गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, वह क्रांतिकारी नेता नहीं थे, जबकि अन्य सभी नेता चंद्रशेखर आजाद, सूर्यसेन, भगत सिंह ये लोग क्रांतिकारी थे। देशबंधु किसे कहा जाता है? चितरंजन दास को देशबंधु कहा जाता है। और देशबंधु चितरंजन दास जो थे वो सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु थे, ये भी पूछता है। ऋग्वेद में निहित गायत्री मंत्र किस देवता को समर्पित है? तो जो गायत्री मंत्र है वो सावित्री देवता को समर्पित है। भारत का मानक समय मेरिडियन कौन सा है? तो इसका आंसर है बयासी डिग्री तीन मिनट।
बयासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट देशांतर। इसके बारे में बता देती हूँ मैं। भारत का मानक समय मेरिडियन बयासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट देशांतर है। यह उत्तर प्रदेश, प्रयागराज, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा और आंध्र प्रदेश से गुजरता है। यह ग्रीनविच मेरिडियन से साढ़े पाँच घंटा आगे है। अगला है झी, चिल्का झील स्थित है। तो जो चिल्का झील है वो ओडिशा में स्थित है। उकाई बांध भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में है? यह उस राज्य का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। तो इसका आंसर है गुजरात। उकाई बांध ताप्ती नदी पर गुजरात राज्य के सूरत जिले में बनाया गया है। उकाई परियोजना भारत की नदी घाटी परियोजनाओं में से एक है। यहाँ 300 मेगावाट की विद्युत इकाई लगाई गई है। सरदार सरोवर बांध गुजरात का सबसे बड़ा तथा देश का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। फिर अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में वन क्षेत्र सर्वाधिक हैं? तो इसका आंसर है मध्य प्रदेश। निम्नलिखित में से किस फसल में उत्तर प्रदेश भारत में सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? तो इसका आंसर है आलू। भारत वन रिपोर्ट 2000 एक मिनट। गेहूं, आलू और गन्ना के उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान रखता है और पंजाब एवं मध्य प्रदेश का द्वितीय एवं तृतीय स्थान है। चावल के उत्पादन में पश्चिम बंगाल प्रथम स्थान पर तथा उत्तर प्रदेश द्वितीय स्थान पर है। तो तो इसका आंसर हो जाएगा चावल। तो निम्नलिखित में से किस फसल में उत्तर प्रदेश भारत में सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? तो इसका आंसर है चावल, क्योंकि आलू, गन्ना और गेहूं में उत्तर प्रदेश पहला स्थान रखता है और चावल में पश्चिम बंगाल प्रथम स्थान पर है और उत्तर प्रदेश द्वितीय स्थान पर है। अगला प्रश्न है, भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये है आपका नागपुर में। केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। इसकी स्थापना 1976 में हुई थी। ठीक है, यहीं पे मैं कुछ बता देती हूँ जो एग्जाम में पूछता है। अगर केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र पूछेगा तो कटक ओडिशा में है। राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र पूछेगा तो लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र पूछेगा तो शिमला हिमाचल प्रदेश में है। और केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान केंद्र राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में है। राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून उत्तराखंड में है। निम्नलिखित में से किसको संविधान की आत्मा के रूप में माना गया है? तो इसका आंसर है प्रस्तावना को।
मृत्युदंड के मामले में क्षमा देने का अधिकार किसे है? तो ये तो आप सभी को पता है कि ये अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त है। संविधान द्वारा विचार की गई लोकसभा की अधिकतम ताकत संख्या क्या है? तो पाँच सौ बावन है। स्वतंत्र भारत में किसी राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला राज्यपाल बनी थी। भारतीय संविधान में पंचायती राज प्रणाली को वर्ष, किस वर्ष में संशोधन में औपचारिक रूप दिया गया? तो इसका आंसर होगा 1993। इसमें 1993 इसका ऑप्शन इधर होगा। 1992 में तिहत्तरवें संविधान संशोधन में। इसके बारे में बता देती हूँ। 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बावन के माध्यम से पंचायती राज प्रणाली को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। पंचायती राज का शुभारंभ 2 अक्टूबर 1959 को भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा राजस्थान के नागौर जिले से किया गया। पंचायती राज को संविधान की अनुसूची ग्यारहवीं तथा भाग नौ के अनुच्छेद 243 क से ड में स्थान दिया गया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद पंचायती राज अधिनियम का निर्माण करने वाला प्रथम राज्य कर्नाटक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज में त्रिस्तरीय ढांचा का प्रावधान किया गया है। तो इसका आंसर होगा 1992 में तिहत्तरवें संविधान संशोधन में। भारत में किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? तो इसका आंसर होगा श्रीमती सुचेता कृपलानी। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की बनी है। यहीं पे मैं बता देती हूँ कि उच्चतम न्यायालय में भारत की प्रथम महिला न्यायाधीश एम फातिमा बीवी थी। आयात निर्यात एग्जिम बैंक स्थापित हुआ था, कब हुआ था? 1982 में। भारत के कितने शहरों की आबादी 10 लाख से अधिक है? तो भारत के कितने शहरों की आबादी 10 लाख से अधिक है? तो इसका आंसर होगा तिरपन। हृदय योजना का संबंध है, हृदय योजना का संबंध है राष्ट्रीय विरासत विकास। इसके बारे में बता देती हूँ। केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय ने देश के समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण और फिर से जीव, जीवित करने के उद्देश्य से 21 जनवरी 2015 को राष्ट्रीय विरासत विकास एवं संवर्धन योजना हृदय का शुभारंभ किया गया था। निम्न में से कौन भारत में थोक मूल्य सूचकांक के मुख्य घटक हैं? तो इसका आंसर है प्राथमिक वस्तुएं, ईंधन और बिजली, विनिर्मित उत्पाद। तो ये सब जो है भारत में थोक मूल्य सूचकांक के मुख्य घटक हैं। ठीक है, प्राथमिक वस्तुएं, ईंधन और बिजली, विनिर्मित उत्पाद। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक दो चार, ए वाला। फिर है अगला प्रश्न, वह कौन सी पर्यावरणीय परत है जो विकिरण को वापस पृथ्वी में प्रत्यावर्तित करती है? स्ट्रेटोस्फीयर। पृथ्वी से निकलने वाली विकिरण समताप मंडल स्ट्रेटोस्फीयर से टकराकर वापस पृथ्वी पर आ जाती है, जबकि आयनोस्फीयर आयन मंडल से रेडियो तरंगे टकराकर वापस पृथ्वी पर आती हैं। अगला प्रश्न है, एक अंतर्राष्ट्रीय आंदोलन जिसका उद्देश्य पर्यावरण की समस्या से संबद्ध होकर विश्व को बचाना है, वो कौन सा है? तो इसका आंसर होगा ग्रीन पीस। ग्रीन पीस पर्यावरण संरक्षण संबंधित एक अंतर्राष्ट्रीय आंदोलन है जिसका प्रमुख उद्देश्य पर्यावरण की समस्या से संबद्ध होकर विश्व को बचाना है। भूक्षरण किसके द्वारा रोका जा सकता है? तो भूक्षरण जो है वो वन रोपण के द्वारा रोका जा सकता है। तो मृदा अपरदन को रोकने के कौन-कौन से उपाय हैं? वनारोपण, समुच्चय जुताई, पट्टीदार खेती। अगला है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। तो विश्व पर्यावरण दिवस जो है वो पाँच जून को मनाया जाता है। जल स्थानांतरण के सिद्धांत की खोज का उसका प्रतिपादन इनमें से किसने किया? तो इसका आंसर है आर्किमिडीज। आर्किमिडीज का सिद्धांत, जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी अथवा आंशिक रूप से डुबोई जाती है, उसके भार में कुछ कमी प्रतीत होती है। भार में यह आभासी कमी वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? तो हाइड्रोजन बम का आविष्कार एडवर्ड टेलर ने किया था। अगला प्रश्न है, सिरके में निम्न में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सिरके में एसिटिक एसिड पाया जाता है। ऐसा उर्वरक जो दो या दो से अधिक प्राथमिक पोषक तत्वों की आपूर्ति करता है वह क्या कहलाता है? तो वह मिश्रित उर्वरक कहलाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी तंत्रिका तंत्र की मूल संरचना और कार्यात्मक इकाई है? तो इसका आंसर है न्यूरॉन। तंत्रिका तंत्र की मूल संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई न्यूरॉन है। ठीक है, अगला प्रश्न है, दूध को दही के रूप में खट्टा करना एक उदाहरण है किसका? किण्वन का।
दूध का दही के रूप में खट्टा होना किण्वन कहलाता है। यह एक जैव रासायनिक क्रिया है जो इसमें जटिल कार्बनिक यौगिक सूक्ष्म सजीवों की सहायता से सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित होते हैं। इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। किण्वन के प्रयोग से अल्कोहल या शराब का निर्माण होता है। दही, सिरका, अन्य रासायनिक पदार्थों के निर्माण में भी इसका प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है, ये रीजनिंग का प्रश्न है, इसको मैं बता देती हूँ, इसके ऑप्शंस भी बता दूंगी। उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे शब्द से ठीक उसी तरह संबंधित है जिस तरह से दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित है। क्रिकेट, अंपायर, फुटबॉल। तो जिस प्रकार क्रिकेट के खेल का संचालन अंपायर द्वारा किया जाता है, उसी प्रकार फुटबॉल के खेल का संचालन रेफरी द्वारा होता है। तो इसका आंसर होगा सी, रेफरी। अगला प्रश्न है, एक कूट भाषा में यदि टी ए बी एल ई को S Y Y H Z लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में C H A I R को क्या लिखा जाएगा? तो देखिए यहाँ टी से एस कैसे हुआ है, टी से एस हुआ है प्लस, टी से एस हुआ है माइनस वन, माइनस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा। फिर ए में क्या करना है, माइनस टू, तो माइनस टू करेंगे तो वाई हो जाएगा। फिर बी में आप माइनस थ्री करेंगे तो क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। एल में माइनस फोर करोगे तो एच हो जाएगा और ई में माइनस फाइव करोगे तो जेड हो जाएगा। तो यानी आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे पहले सी में माइनस वन, फिर एच में minus two, minus three, minus four, minus five, ऐसे करेंगे जब आप तो आपको मिलेगा, आप इसको करके देखिएगा तो आपका आंसर आएगा B F X E M, B F X E M. मैंने तरीका बता दिया है, इसको आप अपने कॉपी पे एक बार सॉल्व कर लीजिए। एक दिन में एक घड़ी की सुइयां आपस में कितनी बार मिलती हैं? तो इसका आंसर होगा बाईस बार। ठीक है, अगला प्रश्न है, एक कथन के बाद दो तर्क दिए गए हैं, निर्णय लें कि कथन के संबंध में कौन सा तर्क मजबूत है। कथन है, क्या इलेक्ट्रॉनिक दोपहिया वाहनों पर सब्सिडी दी जानी चाहिए? तर्क है पहला, हाँ, इलेक्ट्रॉनिक दोपहिया वाहन प्रदूषण पैदा नहीं करते हैं। तर्क दो है, नहीं, चार्जिंग में पेट्रोल भरने से अधिक समय लगता है। तो इसका आंसर होगा ए वाला, केवल तर्क ए मजबूत है कि हाँ, इलेक्ट्रॉनिक दोपहिया वाहन प्रदूषण पैदा नहीं करते हैं। कथन के अनुसार क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक दोपहिया वाहनों द्वारा प्रदूषण नहीं होता है, अतः इस पर सरकार को सब्सिडी देनी चाहिए। अतः केवल तर्क एक मजबूत है, जबकि तर्क दो में समय की बात कही गई है जो कि कथन में अस्पष्ट है।
तो इस प्रकार आज हमने टोटल 50 प्रश्नों को सॉल्व कर लिया, जैसा कि आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित है। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। थोड़ी व्यस्तता के कारण मैं इधर वीडियो नहीं ला पा रही थी, लेकिन अब मेरी कोशिश रहेगी कि एग्ज़ाम तक आपको रोज़ वीडियो मिले। और आप इस वीडियो को देखिए, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करिए जो जूनियर एडिट की तैयारी कर रहे हैं। आप उनका भी सहयोग करिए, भगवान आपका भी सहयोग करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। अगर आपको कोई भी समस्या है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, आपकी समस्या का समाधान ज़रूर किया जाएगा हमारे चैनल के द्वारा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।